कटिहार में मठ और मंदिर की जमीन पर अस्पताल का निर्माण किया जाएगा। सूबे के विधि और गन्ना उद्योग मंत्री प्रमोद कुमार ने ऐलान किया है। पूर्णिया प्रमंडलीय कार्यालय में मठ मंदिरों की परिसंपत्ति और गन्ना उद्योग विकास को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक में उन्होंने इस बात का ऐलान किया है। साथ ही जिला प्रशासन के कार्यों की उन्होंने सराहना की है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि पूर्णिया में पाँच एकड़ मठ मंदिरों की जमीन चिन्हित हुई है, जबकि पूरे बिहार में तीस हजार एकड़ से अधिक जमीन चिन्हित किया गया है। इन सभी जमीन को जिला के पोर्टल पर डालने का निर्देश दिया गया है। साथ ही सभी को जमाबंदी का भी निर्देश दिया गया है। इसके अलावा जो जमीन अवैध तरीके से बिक गया है या किसी दूसरे के नाम से ट्रांसफर कर दिया गया है, वे सभी जमाबंदी को जांच कर रद्द किया जाएगा।
जो कमिश्नर साहब हैं, आयुक्त महोदय, उनके उपस्थिति में, मेरे अध्यक्षता में जो चारों जिला हैं पूर्णिया, किशनगंज, अररिया और कटिहार, चारों जिला के जिलाधिकारी और वहाँ के राजस्व पदाधिकारी और अनुमंडल पदाधिकारी और जो अंचल अधिकारी और साथ में हमारे धार्मिक न्यास बोर्ड के सम्मानित अध्यक्ष लॉ सेक्रेटरी और भी हमारे कई अधिकारी, गन्ना विभाग के अधिकारी, ये सब लोग के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर मीटिंग हुआ। और मैं प्रशासन को, पूर्णिया प्रमंडल के तमाम प्रशासन के अधिकारियों के प्रति आभार प्रकट करना चाहूँगा कि जो मैं पहले अगस्त महीना में जो बैठक किया था और आज बैठक किया, लगभग 500 एकड़ ज़्यादा भूमि हमारे अधिकारी ने खोजा है और ये नीरस काम में से रस निकाला है। और सबसे बड़ी बात है कि कटिहार के जो हमारे जिलाधिकारी हैं, वह राम जानकी मठ के मंदिर पर, ज़मीन पर अस्पताल बनाने का एक प्रस्ताव दिए हैं, राम जानकी अस्पताल, उसी मठ की ज़मीन पर। तो ये जो नेशनल प्रॉपर्टी जो खाली हो रही है, आ रही है, इसी, इसीलिए हम लोग इसको जिज्ञासा करके कि हमारे इष्ट देव का भोग प्रसाद भी लगेगा और लोक कल्याणकारी काम, अस्पताल, हॉस्पिटल या अन्य प्रकार के जो शिक्षण संस्थान या अन्य प्रकार के जो लोकहित के काम हैं, वो इस लोकभूमि पर होगा, ऐसा हम लोग मानते हैं। और सरकार के राज्य भर में ऐसे तीस हज़ार एकड़ भूमि है और हमारे राज्य प्रशासन के और जिला प्रशासन के और प्रमंडल प्रशासन के सभी अधिकारी तन्मयता से इस काम में भिड़ गए हैं। इसकी परिसीमन कराना है, इसका सीमांकन कराना है। ये सब काम हम लोग इसलिए कर रहे हैं कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय का कहना है कि भूमि विवाद ही लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है और भूमि का सर्वे हो रहा है।
तो लॉ एंड ऑर्डर भी पीसफुल होगा, अगर भूमि का विवाद समाप्त हो जाएगा तो। और जो सर्वे होगा तो हमारे सर्वे में नाम आ जाएगा, हमारे परिवार का आ जाएगा, लेकिन राम जानकी का कौन देखेगा, ठाकुर जी का कौन देखेगा, कबीर पंथ को कौन देखेगा, शंकर जी को कौन देखेगा। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी फुल बेंच ने जजमेंट दिया है कि जो भी हमारे इष्ट देव की प्रॉपर्टी है उसकी मालकियत कभी ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। वह इष्ट देव की प्रॉपर्टी उसके कमेटी के माध्यम से लोकहित में काम हो सकता है, वो सेल डीड नहीं हो सकता है, ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है और उसकी मालकियत कभी बदल नहीं सकती है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी जो दिया है जजमेंट, उस जजमेंट का भी 1950 का जो धार्मिक न्यास बोर्ड की जो अपनी एक लॉ है, अपना अधिनियम है, उसके हिसाब से इसको संरक्षित करना, संवर्धित करना लोक कल्याणकारी काम है और हमारे सभी अधिकारी इस काम में भिड़े हुए हैं और इसके लिए मैं सभी अधिकारियों के प्रति भी आभार प्रकट करता हूँ और आपके माध्यम से तमाम बिहार भर के आम जनता से अपील करता हूँ कि जहाँ जहाँ मठ मंदिर की भूमि अतिक्रमित है, किसी भूमाफिया के अंदर है, तो उसे चिन्हित कर उसका आवेदन जिलाधिकारी को, अनुमंडल अधिकारी को, अंचल अधिकारी को, धार्मिक न्यास बोर्ड को या हमारे लॉ विभाग को वह दे। वह सभी लोक भूमि को संरक्षित करना, संवर्धित करना सरकार की नैतिक जिम्मेवारी है और इस जिम्मेवारी को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी बताया है और इसको हम लोग वहन करेंगे और हमारे अधिकारी इस काम को कर भी रहे हैं।